चल री सजनी अब क्या सोचे।
इंडियन सिनेमा की लेजेंड एक्ट्रेसेस के लिस्ट में सुचित्रा सेन के बिना कभी पूरी ही नहीं हो सकती। फिल्मों में उनकी खूबसूरती भारतीय दर्शकों ने हमेशा देखी ही, मगर पर्दे के बाहर सुचित्रा सेन से मुलाकात का कोई किस्सा शायद ही किसी के पास मिले। दोस्तों, सुचित्रा सेन पर्दे से दूर हुई तो यूं कि उनके निधन तक लोग उन्हें दोबारा नहीं देख सके। भारत सरकार से सिनेमा में योगदान के लिए मिलने वाला दादा साहेब फाल्के अवार्ड बहुत ऊंचा दर्जा रखता है। देश के राष्ट्रपति के हाथों मिलने वाले इस अवार्ड के लिए जिसे चुना जाए वो अपने आप में भारतीय सिनेमा का एक आइकॉन बन जाता है। महानायक कहे जाने वाले हिंदी फिल्म स्टार अमिताभ बच्चन को यह अवार्ड 2019 में मिला था और उनसे 14 साल पहले 2005 में इंडियन सिनेमा की सबसे चर्चित एक्ट्रेसेस में से एक को भी ये अवार्ड ऑफर हुआ था और ये थी सुचित्रा सेन।
देखने में भोला है दिल का सलोना, बम्बई से आया।
बताया जाता है दोस्तों कि सुचित्रा सेन की एक बंगाली फिल्म को हिंदी सिनेमा में अमिताभ बच्चन और रेखा की यादगार जोड़ी के साथ बनाया जाना था, लेकिन ओरिजिनल फिल्म देखने के बाद अमिताभ बच्चन ने पूरे सम्मान के साथ हाथ जोड़कर कहा था कि ये मुझसे नहीं होगा। सुचित्रा सेन को जब ये अवार्ड ऑफर हुआ तो खास नोट भेजा गया कि आपको खुद अवार्ड लेने आना होगा। रिपोर्ट्स बताती है कि जब सूचना एवं प्रसारण मंत्री रहे प्रिय रंजन दास मुंशी बहुत शिद्दत से चाहते थे कि ये एक्ट्रेस अपना अवार्ड लेने खुद आए,
गलियां हैं अपने देश की फिर भी।
मगर इन्होंने भारत के सबसे प्रतिष्ठित सिनेमा सम्मान को छोड़कर जनता की नज़रों से दूर और अपने एकांत में रहना चुना। ये थी महानायिका सुचित्रा सेन। 6 अप्रैल 1931 को जन्मी सुचित्रा सेन को किंवदंती नायिका के नाम से भी जाना जाता है। सबसे आइकॉनिक एक्ट्रेसेस में से एक सुचित्रा सेन जब जनता की नज़रों के सामने आखिरी बार आई तो सैंतालीस साल की थी और उस वक्त भी उनकी वही खूबसूरती थी जिसने 25 साल लंबे करियर में दर्शकों को पलकें झपकाए बिना देखते रहने पर मजबूर किया रखा था। साल 2014 में जब सुचित्रा सेन ने संसार को अलविदा कहा तो वो बयासी साल की थी, मगर लोगों को आज भी वो ज़्यादा से ज़्यादा सैंतालीस साल की ही याद है, क्योंकि उसके बाद कभी लोग इन्हें सामने से देख ही नहीं सके।
तेरे बिना जिंदगी भी लेकिन ज़िंदगी।
इनकी अंतिम यात्रा में भी नहीं। कलकत्ता के बड़े रईस आदिनाथ सेन अपने बेटे दिबानाथ की शादी के लिए लड़की खोज रहे थे। इसी सिलसिले में उन्हें साल 1947 के बंटवारे में पूर्व पाकिस्तान के पाबना ज़िले से पश्चिम बंगाल आया एक परिवार मिला। 16 साल के रमा दास गुप्ता में आदिनाथ ने ऐसा क्या देखा जो उन्हें बहू बनाने का फैसला ले लिया, ये कोई नहीं जानता। लेकिन कहते हैं कि रमा के आने के बाद आदिनाथ के बेटे दिबानाथ की ज़िंदगी बदल गई थी। शादी के अगले ही साल इनकी बेटी आई, जिसने भारत में कई भाषाओं की फ़िल्में की और बड़ी एक्ट्रेस बनी। लेकिन इससे पहले मुनमुन की माँ रमा खुद सिनेमा की आइकॉन बनने निकली थी। पचास के दशक में एक शादीशुदा और एक बच्चे की माँ का एक्टिंग में कदम रखना एक बहुत बड़ी बात थी। मगर रमा ने ये बड़ा कदम उठाया और स्क्रीन पर उन्हें सुचित्रा सेन के नाम से जाना गया।
कैसे घुंघरू की ताल पड़े बोल मुंडिया कैसे घुंघरू की ताल पड़े
उनकी पहली बंगाली फ़िल्म साल 1952 में आई शेष कोथाई थी, पर यह कभी रिलीज़ नहीं हो पाई। लेकिन इसके बाद जो हुआ, उसने सुचित्रा सेन की जैसे तकदीर ही बदल दी। सुचित्रा सेन की जो पहली फ़िल्म थिएटर्स में रिलीज़ हुई, उस फ़िल्म का नाम था सात नंबर कैदी, जो साल 1953 में रिलीज़ हुई थी। मगर ये फ़िल्म बुरी तरह फ्लॉप हो गई, जिसके बाद तरुण मुखर्जी की फ़िल्म एटम बम में सुचित्रा सेन ने एक बैकग्राउंड या कहिए कि एक्स्ट्रा रोल में काम किया था। ये फ़िल्म बनी साल उन्नीस सौ इक्यावन में थी, मगर रिलीज़ साल उन्नीस सौ चौवन में हुई। मगर इससे पहले यानी साल 1953 में इनकी फ़िल्म साढ़े चौहत्तर थिएटर्स में खूब चलने लगी। इस फ़िल्म में सुचित्रा सेन पहली बार उत्तम कुमार के साथ नज़र आई थी,
আপনি?
হ্যাঁ হ্যাঁ আমি মানে ওই সেদিনকার ওই ব্যাপারটা ইয়ে।
जिन्हें बंगाली सिनेमा का महानायक भी कहा जाता है। ये फ़िल्म बड़ी हिट बनी और फिर उत्तम कुमार और सुचित्रा सेन की जोड़ी ऐसी पॉपुलर हुई कि अलग अलग डायरेक्टर्स ने करीब 20 सालों तक इस जोड़ी को फ़िल्मों में खूब रिपीट किया। अपने करियर के 60 फ़िल्मों में से लगभग सुचित्रा सेन ने 30 फ़िल्में उत्तम कुमार के साथ की थी। बिमल रॉय की नेशनल अवार्ड से सम्मानित फ़िल्म देवदास सुचित्रा सेन की डेब्यू हिंदी फ़िल्म थी।
अपने सजन की नैहर का जीवन, नैहर का जीवन कलेश लगे रे।
बिमल रॉय ने पहले मीना कुमारी को इस किरदार के लिए अप्रोच किया था, मगर उनके पति कमाल अमरोही ने कुछ ऐसी शर्तें रखी जो उन्हें स्वीकार नहीं थी। तब तक सुचित्रा सेन बंगाली में उत्तम कुमार के साथ अग्नि परीक्षा जैसी सुपरहिट फ़िल्में दे चुकी थीं। कहते हैं दोस्तों कि यहीं से बिमल दा ने सुचित्रा सेन को पारो के रोल के लिए अप्रोच किया। फ़िल्म देवदास में चंद्रमुखी के रोल के लिए वैजयंती माला को बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड ऑफ़र हुआ।
लेकिन उन्होंने ये कहते हुए अवार्ड लेने से इनकार कर दिया कि फ़िल्म में सुचित्रा सेन और उनका रोल बराबर था। ये अपने किरदारों को कुछ इस तरह से निभाती थी, जिसे आज सिनेमा में अंडर प्ले करना कहा जाता है।
कई यहाँ खोएँगे।
इनकी कुछ फ़िल्में हिट रहीं तो कुछ फ्लॉप, मगर इनके किरदार हमेशा बाकी एक्ट्रेसेस से अलग रहे। सतपदी में सुचित्रा सेन एक शराबी एंग्लो इंडियन महिला सैनिक थी। उत्तर फाल्गुनी में उन्होंने एक वैश्या और उसकी बेटी, वकील बेटी का डबल रोल किया था। दीप जले चाय में इन्होंने एक नर्स का किरदार निभाया, जो दिमागी परेशानी से जूझ रहे हीरो की मदद करने के लिए उसकी पत्नी होने का नाटक करती हैं। पचास और साठ के दशक में इस तरह के किरदार पर्दे पर निभाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। सुचित्रा सेन ने ना सिर्फ़ पर्दे पर दमदार किरदार निभाए, बल्कि पर्दे के बाहर भी अपने लिए सॉलिड पहचान क्रिएट की।
दीवाना मस्ताना हुआ दिल जाने कहाँ ऐसे में कछु कहा नहीं जाए ऐसे में।
बताया जाता है कि साल 1962 में आई फ़िल्म बिपाशा के लिए सुचित्रा सेन ने बतौर फीस एक लाख रुपए लिए थे। ये पहली बार था दोस्तों जब किसी बंगाली एक्टर ने इतनी फ़ीस चार्ज की थी। और ये भी बताया जाता है कि अपनी कई फ़िल्मों के लिए सुचित्रा सेन ने फ़िल्म के हीरो से ज़्यादा फ़ीस चार्ज की थी। पर्दे पर लोग इन्हें देखने के लिए इस तरह झूठा करते थे कि फ़िल्म में उनका होना अपने आप में एक चर्चा की बात हो चुकी थी। साल 1975 में आई गुलजार साहब की फ़िल्म आंधी तो आपको ज़रूर याद होगी दोस्तों। इस फ़िल्म में सुचित्रा सेन ने एक फीमेल पॉलिटिशियन का किरदार निभाया था।
नहीं तो चरागों से लो जा रही।
ऐसा कहा गया था कि फ़िल्म की कहानी और ये किरदार उस समय भारत की प्रधानमंत्री रही इंदिरा गांधी से प्रेरित था। लेकिन असल में सिर्फ़ सुचित्रा सेन के किरदार का लुक ही उनसे प्रेरित था। सुचित्रा सेन को जिस ऑन स्क्रीन खूबी के लिए याद किया जाता है, उसमें से एक गानों पर उनकी एक्टिंग आंधी में भी उन पर फिल्माए, तेरे बिना ज़िंदगी से और तुम आ गए हो नूर आ गया है, बहुत आइकॉनिक थे। इन दोनों गानों को आज भी खूब पसंद किया जाता है। इंडियन सिनेमा के इतिहास में जिन्हें लेजेंड फ़िल्म मेकर्स कहा जाता है, उनमें सत्यजीत रे का नाम भी शामिल है। विदेशों तक आज भी बड़े फ़िल्म मेकर्स सत्यजीत रे से इंस्पायर होने की बात स्वीकारते हैं। इन्हीं सत्यजीत रे ने तय किया कि साल 1960 के दशक में बंगाली नोवेल देवी चौधरानी पर फ़िल्म बनाने का फैसला किया और लीड रोल लेकर सुचित्रा सेन के पास पहुँचे।
कभी दो साल में बीस फ़िल्मों पर काम करने के लिए चर्चा में रही। सुचित्रा सेन से सत्यजीत रे ने कहा कि उनकी फ़िल्म के दौरान वो किसी और फ़िल्म पर काम नहीं करेंगी। साल 1978 में सुचित्रा सेन की फ़िल्म प्रणय पाशा रिलीज़ हुई, मगर ये फ़िल्म फ्लॉप हो गई। इसके बाद इन्हें कभी स्क्रीन पर नहीं देखा गया। इन्होंने पब्लिक की नज़रों से खुद को दूर कर लिया।
रहे न रहे हम महका करेंगे।
जब इन्होंने स्क्रीन से दूर होने का फैसला लिया तो राजेश खन्ना के साथ इनकी फ़िल्म नती बंदनी पर काम शुरू हो चुका था, मगर सुचित्रा सेन के फैसले की वजह से इसे बीच में ही बंद करना पड़ा। दिसंबर 2013 में लंग इन्फेक्शन की शिकायत के साथ सुचित्रा सेन को अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। जनवरी के पहले हफ़्ते में खबर आई कि इनकी हालत में सुधार है, लेकिन इनकी तबीयत फिर से बुरी तरह बिगड़ी और आखिर 17 जनवरी साल 2014 को सुचित्रा सेन हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविदा कह गई। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी बेहद गुपचुप तरीके से इनसे मिलने अस्पताल पहुँची थी। साउथ कोलकाता के एक शमशान घाट में जब सुचित्रा सेन की बॉडी को अंतिम संस्कार के लिए लाया गया तो इनका शव एक ऐसी गाड़ी में था जो सफ़ेद फूलों से ढकी थी और जिसके शीशे काले थे। रास्ते भर में खड़े लोग न्यूज़ चैनल के कैमरे और इनके निधन की खबर सुनकर आया कोई भी व्यक्ति नहीं देख सका कि आखिरी समय में सुचित्रा सेन कैसी दिखती थी। गाड़ी से उनका शव एक ताबूत में निकाला गया और उसे ऐसी जगह चित्ता पर रखा गया जो पब्लिक की नज़रों से छिपी हुई थी। सुचित्रा सेन के बारे में ये मशहूर है दोस्तों कि उन्होंने एक बार कहा था, मैं एक्ट्रेस हूँ और मुझे सिर्फ़ स्क्रीन पर ही देखा जाना चाहिए। यहाँ तक कि अंतिम समय तक इनके परिवार ने भी इस बात का पूरा ध्यान रखा कि सुचित्रा सेन लोगों को वैसे ही याद है जैसा उन्हें स्क्रीन पर देखा गया था।
वही ज़िंदगी, वही मरहले, वही कारवां, वही रास्ते। वही ज़िंदगी, वही मरहले, वही कारवां, वही रास्ते। मगर अपने अपने मकाम पर कभी तुम नहीं, कभी हम नहीं। क्या हुए वो दिन।